नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी पूजा के बाद प्रसाद कब हटाना चाहिए। हमारी सभी माताएं, बहनें, बेटियां, भाई लोग पूछते हैं कि प्रसाद छोड़ देना चाहिए या हटा लेना चाहिए। तो मैं पहले भी एपिसोड में बताई हूँ, आज भी बता रही हूँ दीपावली पर्व में कि जब भी आप पूजा करें, किसी भी देवी देवता का पूजा करें, विशेषकर माँ लक्ष्मी के पूजन में बता रही हूँ कि पूरा पूजा कर लें, पूजा संपन्न हो जाए, उसके बाद सबसे अंतिम कार्य होता है प्रसाद को हटा लेना। पूजा के बाद जब तक साधक अपने आराध्य के सामने बैठा रहता है तब तक प्रसाद वहाँ होना चाहिए। साधक वहाँ से जैसे उठे, उठने को हो, तभी प्रसाद हटाने के बाद साधक को हटना चाहिए। जैसे मान लीजिए घर में ही हम जैसे खाना किसी को, बड़े सयाने को किसी को देते हैं तो पहले बड़े सयाने बैठ जाते हैं, उनको हम बैठने का आसन देते हैं, पानी देते हैं, फिर खाना देते हैं। आप देखे होंगे खाना आप पहले से निकाल दो, बड़े सयाने नहीं बैठे हैं तो डांटते हैं खाना पहले से क्यों निकाल दिए। या खाना निकालने के बाद जैसे बहुत देर हो गया, जैसे आप बताते हो प्रसाद हम कब हटाएं, तो उसी के हम आपको समझा के बता रहे हैं। खाना मान लो निकाले हो, कोई बड़ा सयाना काम कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, खाना देर तक पड़ा है, तो उस खाने को अशुद्ध माना जाता है, यानी कि बाल, मक्खी, धूल उसमें पड़ जाता है कहीं ना कहीं से, तो खाना अशुद्ध माना जाता है। इसीलिए देवी देवताओं का जब हम पूजा कर लेते हैं तो जब तक साधक वहाँ बैठा रहता है, चाहे जब तक, जैसे कि अखंड रामायण वगैरह जो होते हैं वो सब होते हैं, तो वहाँ का जो प्रसाद चढ़ा रहता है उसको अशुद्ध नहीं माना जाता। तो उसी प्रकार से माँ लक्ष्मी का जब आप पूजा करोगे तो पूजन के तुरंत बाद सब प्रसाद हटा लेना चाहिए, सिर्फ खाने का प्रसाद। जैसे कि मान लीजिए आपके घर में चूहा वगैरह ज़्यादा है, जो आप आभूषण चढ़ाए हैं, सिक्का चढ़ाए हैं, उसको भी हटा लेना चाहिए। कभी कभी देखने में आता है माताएं रख देती हैं आभूषण वगैरह, तो वो चूहे उठा ले जाते हैं, तो आप उनको भी हटा सकती हैं। श्रृंगार के सामान वगैरह भी हटा सकती हैं, लेकिन दीप, कलश, चौकी और देवता को नहीं हटाना चाहिए, तुरंत नहीं हटाना चाहिए, पूरे दिन वहीं पर रहने देना चाहिए। विशेषकर माता लक्ष्मी के पूजन में हो सके तो रात्रि 12 बजे तक शुद्ध गाय के घी का दीपक प्रज्वलित होना चाहिए, यानी कि जलते रहना चाहिए और आप भी जागृत रहें 12 बजे तक। तो मैं आपको बता रही हूँ कि प्रसाद तुरंत हटा लें। इसके पहले भी मैं एपिसोड दे चुकी हूँ। तमाम हमारी बहनें, उनको जल्दी पड़ी रहती है कि प्रसाद को लिए और पड़ोसियों में बांटने लगते हैं, तो मैं उनको बताती हूँ कि जो हम माता लक्ष्मी को, भगवान श्री हरि विष्णु को, गणेश जी को, कुबेर जी को आज के दिन यानी दीपावली के दिन हम प्रसाद अर्पण करते हैं, उस प्रसाद को हम स्वयं ग्रहण करें, न कि किसी और को दो। यानी कि खून के रिश्ते से जो बाहर हैं उनको नहीं देना चाहिए, पड़ोसियों नहीं देना चाहिए। लेकिन दीपावली का प्रसाद बांटने का बहुत महत्व है, तो आप अलग से रखे रहें। मिठाई है, फल है, व्यंजन है, यानी कि जो हम भगवान को अर्पण किए हैं उसको हम खुद ग्रहण करें। आपको हम ये विशेष जानकारी पहले भी दिए हैं, अभी बता रहे हैं। ये हो गया। और रात्रि को प्रसाद, जो अलग से प्रसाद मैं आपको बता रही हूँ देने के लिए, उस प्रसाद को भी रात्रि को नहीं देना चाहिए। यानी कि सुबह होके फिर आप माँ लक्ष्मी का पूजन वगैरह करके उनका जो भी सामान है उसको विसर्जन करें। हमारी तमाम बहनें ये भी पूछी हैं कि हम पूजा के बाद क्या करें, तो पहले मैं आपको प्रसाद के लिए बता रही हूँ, सब कर लें, उसके बाद आप खुद प्रसाद ग्रहण कर लें, उसके बाद फिर पड़ोसियों को प्रसाद आप सुबह दें। अब आई चौकी की बात, तो पूजा के बाद चौकी तुरंत नहीं हटाना चाहिए, प्रसाद हटा लेना चाहिए। प्रसाद अभक्ष्य हो जाता है, यानी वो फिर खाने लायक नहीं रह जाता। अगर प्रसाद वहाँ छोड़ दोगे तो फिर हम गाय पक्षियों को देते हैं, हम खुद नहीं खाते, क्योंकि अदृष्ट जो शक्तियाँ होती हैं उसमें प्रसाद में प्रवेश करके वो भक्षण करती हैं। अब मैं बता रही हूँ कि पूजन के बाद चौकी तुरंत न हटाएं। दूसरे दिन जो आप गौरी, गणेश, कलश और कलश के नीचे का चावल, माँ लक्ष्मी के ऊपर चढ़ा हुआ फूल, माला, ये सभी चीजें ये आप सर्च करोगे तीजा विसर्जन मैं दी हूँ, वैसा ही विसर्जन घर में हो सके तो करें, क्योंकि लक्ष्मी की सभी वस्तुएं हमारे ही घर के चार दिवाली में होनी चाहिए। जैसे कि बाहर विसर्जन विशेषकर नहीं किया जाता। आप तीजा विसर्जन सर्च करेंगे, मैं सभी देवी देवताओं के लिए बताऊंगी, सभी वैसा विसर्जन कर सकते हैं। और जो भी दक्षिणा चढ़ा रहता है आज के दिन लक्ष्मी माता जी को, वो घर में बेटियों को, बच्चों को जो है उनको दिया जाता है, बाहर नहीं दिया जाता है। जो श्रृंगार की सामग्री चढ़ी होती है, तमाम हमारी बहनों का यही प्रश्न है, बेटियों का यही प्रश्न है, जो श्रृंगार का सामान, साड़ी वगैरह जो भी चढ़ी रहती है उनको क्या करें। तो मैं सभी पूजा में बताती हूँ कि आप दान कर सकती हैं, दान करें, कुछ कुछ स्वयं के पास रखें। लेकिन ये जो विशेष पूजा है लक्ष्मी जी का दीपावली का, इसमें बताती हूँ कि इनमें चढ़ा हुआ श्रृंगार का सामान, साड़ी, पैसा, कोई भी चीज दान नहीं करनी है, यानी बाहर नहीं देनी है। आप अपने घर में दे सकते हैं। घर की बहन बेटियों को भी घर का ही माना जाता है, बहन है, बेटियां हैं, उनको घर का ही माना जाता है। अपनी रक्त है, अपनी रक्त संबंधी उनको दे सकते हैं। तो श्रृंगार की सामग्री भी घर में वितरित कर सकते हैं, बाहर नहीं देना चाहिए। आपको किसी को देना है तो खरीद के दे सकते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ दीपावली पर्व का विशेष पूजा के बाद चौकी कैसे हटाएं, कब हटाएं, यानी सुबह हटाएं नहाने के बाद, और एक दीप जला के माँ को साक्षी माने कि माता हम आपका पूजन किए हैं, आज हम आपका विसर्जन कर रहे हैं। और उसके बाद माँ का फोटो यथास्थान, जैसे कि मैं बताई हूँ कि हर साल मूर्तियाँ नहीं खरीदनी चाहिए, जो पहले का आप मूर्तियाँ वगैरह है उन्हीं का पूजा करें, यथास्थान स्थापित कर दें। जो भी आपकी मूर्ति है, भगवान गणेश जी हैं, कुबेर जी हैं, जिनकी भी मूर्ति आप स्थापित कर दें। और उसी प्रकार से पूजन करें। और प्रसाद को कब हटाएं, आपको मैं बता दूं कि प्रसाद को तुरंत हटाना चाहिए और प्रसाद को तुरंत घर में वितरण भी करना चाहिए। प्रसाद को घर में तुरंत वितरण कर दें। उसी प्रकार से सत्यनारायण जी की पूजा करते हैं, तुरंत प्रसाद वितरण करते हैं। इसी प्रकार से मैं आपको बताई हूँ।
तो आपको दोनों जानकारी दे दी कि चौकी दूसरे दिन हटाएं, सभी सामग्री घर में ही अगर विसर्जन करने का तीजा सर्च करेंगे तो आपको पता लग जाएगा घर में इकट्ठा करके देव वृक्ष के नीचे विसर्जन कर देते हैं। अगर ऐसी व्यवस्था नहीं है तो जैसे कि फूल क्यारियाँ हैं, गमले हैं, उसमें भी आप डाल सकते हैं, तो गल के खाद बन जाता है, फिर फूलों में उसका जो रक्त है चला जाता है, जो उसका रस है। तो मैं आपको ये बता दी हूँ और इसी प्रकार की जानकारी हम आपको आगे भी देंगे। वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक ज़रूर करें और हमारे साथ बने भी रहें। और मैं फिर से दोबारा सभी अपने बहनों को, बेटियों को, भाइयों को, माताओं को दीपावली की ढेर सारी बधाई, मंगल कामना, शुभकामना दे रही हूँ। अपने बच्चों को वो सभी चीज़ें खरीदें जो आप खरीद सकें। और सभी बच्चों से वो भी कहूँगी अपने मम्मी पापा को परेशान नहीं करें, वो जितना दें आपको उतना ही लेना चाहिए, उतने में खुश रहना चाहिए। तो आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।